हेलो फ्रेंड्स, sandhyakicooking में आपका स्वागत है। देखिए आज हम बनाते हैं चीनी के जीवतिया ब्रत स्पेशल लड्डू। देखिए इसके लिए हमें सिर्फ चीनी की ज़रूरत होती है। हमने एक कटोरी चीनी लिया है, वज़न में करीब ढाई सौ ग्राम होगा। और इसमें हम डालेंगे आधी कप पानी। पानी आपका सौ ग्राम होना चाहिए। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम करके इसको मेल्ट करेंगे। धीरे धीरे ऐसे ही देखिएगा ये चीनी बिल्कुल घुल जाएगी। और पूरा स्टेप बाय स्टेप हमने आपको बताया है। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें, स्किप कर देंगी तो आपके समझ में नहीं आएगा। इसको समझना बहुत मुश्किल होता है, या तो ये बहुत ज़्यादा कड़ा हो जाता है या तो बहुत ज़्यादा नरम हो जाता है, इसलिए बन नहीं पाता है। देखिए धीरे धीरे चीनी जो है मेल्ट हो चुकी है। अब इसमें उबाल आएगा। इसे ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे चलाते रहें और इसे पकने दें। अगर आपकी चीनी में थोड़ी बहुत गंदी टाइप हो तो आप इसमें एक चम्मच दूध डाल दें। इससे जो है कि हमारी चीनी जो है बिल्कुल साफ़ हो जाएगी और हमारे लड्डू जो है बिल्कुल सफ़ेद सफ़ेद बनेंगे। देखिए जो ये किनारे आ रहे हैं इसे हम निकाल देंगे। दूध डालने के बाद सारा जो है मैल किनारे पे आ जाता है, इसलिए इसको हम दूध डाल के साफ़ कर सकते हैं अपनी चीनी को। देखिए और इसे ऐसे ही पकाते रहें मीडियम फ्लेम पे। देखिए पहले जो है बड़े-बड़े बूंदे आ रहे थे, फिर उसके बाद थोड़ी छोटे बूंदे आने लगते हैं और हाथों पे लेकर इसे चेक करते रहें। देखिए बिल्कुल हमारी एक तार की चाशनी बनके ये हो गई तैयार। अब हम इसे थोड़ा सा दो मिनट और पका के गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। देखिए अब हमने दो मिनट पका लिया है और गैस को बंद कर दिया है। अब ये बिल्कुल भी परफेक्ट आपकी लड्डू बनने के लिए तैयार है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना। देखिए ये दस मिनट बाद थोड़ा-थोड़ा जम चुका है, जम रहा है। आपको समय जो है ज़्यादा कम हो सकता है क्योंकि आपके कढ़ाई के ऊपर है। जितनी आपकी कढ़ाई का तला मोटा या पतला होगा उससे समय ऊपर नीचे हो सकता है। इसे बनाने में करीब आधा से पौन घंटे लग जाते हैं क्योंकि इसे ठंडा होने में काफ़ी टाइम लग जाता है। देखिए धीरे धीरे जैसे जैसे ठंडा हो रहा है वैसे वैसे ये सफ़ेद हो रहा है और जमते जा रहा है।
देखिए, थोड़ी देर बाद ये और भी गाढ़ा हो चुका है। आप इस तरीके से अगर सारा ट्रिक फॉलो करके बनाएँगी तो आपका बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और आपको अगर नहीं समझ में आता है, नहीं बना पा रहे हैं तो पहले एक और तरीका है। आप इसे सिर्फ दो तीन चम्मच चीनी लीजिए और उसमें एक चम्मच पानी डालकर उसे मेल्ट करिए और उसे पकाकर पहले उसे भी एक तार की जब चाशनी बन जाए तब उसे बनाएँ। हाथों पे थोड़ा सा पानी लगाकर इसे हम बनाने की कोशिश करेंगे। अभी देखिए थोड़ा हाथों के सहने लायक नहीं है, अभी जल रहा है, इसलिए बनेगा नहीं अभी। अभी भी हमें पाँच मिनट इंतज़ार करना पड़ेगा। देखिए पाँच मिनट बाद और भी सूखा हो गया है। अभी भी ये गरम है, कढ़ाई जो है काफ़ी गरम है अभी, इसलिए यह अभी भी नहीं बनेगा। इसके किनारे किनारे का हम छुड़ाते रहेंगे। देखिए अब ये सूखा हो चुका है। अब हम एक एक चम्मच इसमें से उठाएँगे और हाथों पे, दोनों हाथों पर घुमाते हुए इसको गोल गोल लड्डू के शेप में बनाएँगे। आप जितना छोटा या बड़ा बनाना चाहें उतना बना सकती हैं। हमने सिर्फ छोटा छोटा ही बनाया है, एक एक चम्मच का। और आप चेक करने के लिए इसे सिर्फ दो तीन चम्मच चीनी से ही पहले बनाकर एक बार देख लें, सारी आपको इसकी ट्रिक समझ में आ जाएगी, फिर आपका बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनेगा। देखिए सारा जो है जैसे जैसे सूखा हो रहा है वैसे वैसे कितना अच्छे से बन रहा है। इसको देर ना करें, थोड़ा गर्म ही रहे तभी इसे बनाना शुरू करें, नहीं तो ये सूख जाएगा सूख जाएगा तो ये तगाड़ फॉर्म में आ जाएगा। देखिए इसी तरह हमने सारे लड्डू बना लिए हैं। अब इसे अभी थोड़ी और सूखने देंगे, फिर भी ये बिल्कुल सूख चुका है, एकदम ड्राई सा हो गया है। इसी तरह आप आसान तरीके से jiutiya Vrat स्पेशल लड्डू बना सकते हैं घर पे। देखिए सारा लड्डू बन चुका है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।